Hi and welcome back to my YouTube channel. तो अपनी लास्ट वीडियो में हमने chapter-5 को स्टार्ट किया था, जहां पर हमने मेजरली बायर्स की प्रॉब्लम को समझा था। हमने देखा था कि अगर कोई भी बायर कुछ भी परचेज़ करने जाता है और वो डिसाइड करता है कि उसको ये परचेज़ करना है, तो वो कैसे उस पॉइंट पर पहुंचता है कि उसे कैसे पता चलता है कि यस मुझे ये परचेज़ करना चाहिए, इतनी क्वांटिटी परचेज़ करनी चाहिए। तो उसके लिए हमने तीन इंग्रेडिएंट्स को पढ़ा था अपनी बायर्स की प्रॉब्लम में कि कैसे वो डिटरमाइन करते हैं कि उन्हें क्या परचेज़ करना चाहिए, कितना परचेज़ करना चाहिए। मेजरली हमने उससे क्या सीखा था कि अगर हम कुछ भी बाय करने जा रहे हैं तो उन तीनों की मदद से हम पता कर सकते हैं कि हमें कितनी क्वांटिटी का क्या ख़रीदना है। देन आज की इस वीडियो में हम सबसे पहले समझेंगे कि कैसे हम बायर्स की प्रॉब्लम से अपने Demand Curve को ड्रॉ कर सकते हैं। तो अगर हम बात करें पहले हमारे Demand Curve की, तो हमने ऑलरेडी chapter 4 में इतने डिटेल में पढ़ा हुआ है कि Demand Curve क्या होता है, लेकिन स्टिल अगर हम उसे समराइज़ करें तो अगर हम पहले बात करें अपनी इंडिविजुअल Demand Curve की, तो उसमें हमने क्या देखा था कि जो भी हमारे गुड है उस गुड के लिए जो डिफरेंट डिफरेंट क्वांटिटीज़ पर हमारा एक इंडिविजुअल कितना विलिंग है पे करने के लिए। लाइक जैसे अगर वो दो क्वांटिटी खरीदता है तो मैक्सिमम अमाउंट वो क्या पे करने के लिए तैयार है, वो हमारा इंडिविजुअल Demand Curve शो करता है हमारे इंडिविजुअल की willingness to pay different different quantities पर एक गुड की। देन अगर हम बात करें हमारे Demand Curve की, तो हमें ऑलरेडी पता है कि जो हमारा Demand Curve है वो हमारे एक गुड के खुद के प्राइस प्लस उसकी क्वांटिटी डिमांडेड के बीच का रिलेशनशिप शो करता है, जिसमें बाकी सारी चीज़ें हमारी कांस्टेंट होती है। अगर हम बात करें कि हमारी क्वांटिटी डिमांडेड क्या होती है, तो वो वो क्वांटिटी को शो करता है, वो अमाउंट ऑफ गुड को शो करता है जो एक बायर विलिंग है परचेज करने के लिए एक पर्टिकुलर प्राइस पर। तो अगर हम इसको सम अप करें तो हमारा Demand Curve ओवरऑल क्या शो करता है, वो हमारी क्वांटिटी डिमांडेड को शो करता है जो रिस्पॉन्ड करती है हमारी प्राइसेस में चेंज होने से, जिसमें हमारी सारी जो चीज़ें हैं बाकी वो कांस्टेंट होती है, वो बिल्कुल सेम होती हैं। तो अगर हमारा Demand Curve रिस्पॉन्ड को शो कर रहा है जिसमें हमारे प्राइस चेंज होते हैं, तो उसमें क्वांटिटी डिमांडेड कैसे चेंज होती है, मतलब कि अगर प्राइस इंक्रीज़ होता है तो हमारी जो क्वांटिटी डिमांडेड है वो कम हो जाती है, और अगर हमारा प्राइस कम होता है तो उसमें हमारी क्वांटिटी डिमांडेड इंक्रीज़ हो जाती है। इस रिलेशन को तो शो करता है, बट अगर हमें Demand Curve को ड्रॉ करना है, Demand Curve को बनाना है, तो उसे हम कैसे बायर्स की प्रॉब्लम से ड्रॉ कर सकते हैं। तो Demand Curve के लिए अगर हमें उसे बनाना है तो हमारा लेट सपोज अगर ये ग्राफ है, ऐसे हमारा कुछ Demand Curve बनता है। वो बनेगा कैसे, तो हमें पता है यहाँ पर हमारी क्वांटिटी डिमांडेड होती है और यहाँ पर हमारा प्राइस होता है हमारे वाई एक्सिस पे। तो अगर हमें Demand Curve को बनाना है तो हमें डिफरेंट डिफरेंट प्राइजेस पर डिफरेंट डिफरेंट क्वांटिटी डिमांडेड चाहिए, तभी तो हम उसे ड्रॉ कर पाएंगे एक्स एंड वाई एक्सिस पे। तो यहाँ पर हमें उसके लिए हमें बायर्स की प्रॉब्लम से ये वैल्यूज़ मिलेंगी। अब बायर्स की प्रॉब्लम में अगर हमें याद होगा तो हमने अपनी लास्ट वीडियो में जो ग्रीन टेबल देखा था, जहाँ पे हमने तीनों इंग्रेडिएंट को साथ में स्टडी करके डिसाइड करा था कि हमें कितनी क्वांटिटी का क्या ख़रीदना है, तो वहाँ पर हमारा जो प्राइस था वो फिक्स था। दो गुड्स थे हमारे, जीन्स और स्वेटर। हमारा जो जीन्स का प्राइस था वो फिफ्टी डॉलर था और हमारे स्वेटर का जो प्राइस था वो ट्वेंटी फाइव डॉलर था। उस पर हमने जो सिलेक्ट करा था कॉम्बिनेशन वो क्या था कि फिफ्टी प्राइस पर हम तीन जीन्स को ख़रीद रहे थे और ट्वेंटी फाइव प्राइस पर हम सिक्स स्वेटर्स को ख़रीद रहे थे। तो यहाँ पर हम स्वेटर को इग्नोर करते हैं। अगर हम Demand Curve बना रहे हैं हमारे जीन्स का, यहाँ पर अगर हम क्वांटिटी डिमांडेड जीन्स ले रहे हैं और अगर हम यहाँ पर प्राइस ऑफ जीन्स ले रहे हैं, तो हमारा फर्स्ट कॉम्बिनेशन, हमारा एक पॉइंट तो आ गया कि फिफ्टी प्राइस पर हमारी तीन क्वांटिटी डिमांडेड हो रही थी जीन्स की। तो यहाँ पे हमें वही गिवन है कि हमारी फिफ्टी प्राइस पर हमारी तीन क्वांटिटी डिमांडेड गिवन थी। अब ये तो हमारा एक प्राइस हो गया जिस पे हमारी एक क्वांटिटी गिवन है, लेकिन हमें दो तीन पॉइंट्स तो चाहिए अपनी क्वांटिटी डिमांडेड को ड्रॉ करने के लिए। तो वो पॉइंट्स कैसे आएंगे, हम डिफरेंट डिफरेंट प्राइजेस पर कैसे देखेंगे क्वांटिटी डिमांडेड? तो हम सेम टेबल को यूज़ कर कर डिफरेंट डिफरेंट प्राइजेस को लेकर अपनी क्वांटिटी डिमांडेड को निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे हमें गिवन भी है कि अगर लेट सपोज़ हमारा जो प्राइस है वो इंक्रीज़ होकर हो जाता है सेवेंटी फाइव, तो उस केस में हम जो क्वांटिटी डिमांडेड लेंगे वो होगी हमारी टू पेयर ऑफ जीन्स। हम देख भी सकते हैं यहाँ पे कि प्राइस इंक्रीज़ हुआ है तो हमारी क्वांटिटी डिमांडेड तीन से दो गई। सिमिलरली अगर हम अपनी प्राइस को और इंक्रीज़ करेंगे, हंड्रेड कर देंगे, तो उस केस में सिर्फ हम एक जीन्स को ख़रीदेंगे। देन उसके बाद अगर हम प्राइस कम कर देते हैं तो उस केस में हमारी क्वांटिटी डिमांडेड जीन्स की फोर पेयर हो जाती है। अब ये सारी जो वैल्यूज़ हैं ये कैसे आई, तो वो हमने 5.2 टेबल को यूज़ कर कर ही निकाली है। इसको मैं आगे समझाती हूँ कि ये सारी वैल्यूज़ कैसे आई हैं। अब ये हमारा सेम टेबल है जो हमने अपनी लास्ट वीडियो में यूज़ करा था। इसमें सारी चीज़ें सेम है, सब हम वही यूज़ करेंगे, सिर्फ इसके अलावा यहाँ पे हमने अपने प्राइस को अब चेंज कर दिया है। पहले हमारा प्राइस फिफ्टी डॉलर था, अब हम डिफरेंट डिफरेंट प्राइजेस पर देखेंगे तो फिफ्टी डॉलर पर तो ये हमारा सही है क्योंकि यहाँ पे हमारा मार्जिनल बेनिफिट फिफ्टी डॉलर से डिवाइड होकर आता है हमारा मार्जिनल बेनिफिट पर डॉलर स्पेंड। लेकिन अगर हम बात करें दूसरे प्राइजेस पर तो उसमें हम अपने मार्जिनल बेनिफिट को बाकी प्राइजेस से डिवाइड कर देंगे। तो लेट सपोज़ कि यहाँ पर हम अपने प्राइस को लेते हैं सबसे पहले डॉलर सेवेंटी फाइव। तो अगर हम सेवेंटी फाइव डॉलर लेते हैं तो यहाँ पे हमारा marginal benefit per dollar spend change हो जाएगा। अब इस केस में हम अपने मार्जिनल बेनिफिट को 45 से डिवाइड कर देंगे। ये वाली रो को हम अभी इग्नोर कर देंगे क्योंकि ये तो 50 डॉलर की हो गई। हम अपनी दूसरी रो बनाएंगे जिससे हम अपने मार्जिनल बेनिफिट को 75 से डिवाइड कर देंगे ताकि हमारा ये वाला रेशियो आ जाए। यहाँ पर लिख देते हैं, हमारा ये वाला रेशियो आ जाए मार्जिनल बेनिफिट डिवाइडेड बाय हमारा प्राइस। ओके, तो यहाँ पर अगर हम लेट सपोज इसे डिवाइड कर दें तो हमारी वैल्यूज़ क्या आ जाएंगी। अगर हम अपनी 160 को डिवाइड करते हैं हमारे 75 से तो यहाँ पर वन यूनिट के लिए हमारा marginal benefit per dollar spend हो जाएगा 2.1 समथिंग। एंड then उसके बाद अगर हम 150 को डिवाइड करते हैं अपने प्राइस से तो यहाँ पर आ जाएगा हमारा 2। अब यहाँ पर हमें सारी वैल्यूज़ को निकालने की ज़रूरत नहीं है, हमें पता था कि हमारी जो कंडीशन है वो क्या है कि एक तो हमारा बजट कम्प्लीटली एग्जॉस्ट होना चाहिए, दूसरा हम अपने marginal benefit per dollar spend को कंपेयर करेंगे, तीसरा था हमारा कि जो marginal benefit divided by price है, मतलब कि हमारा जो marginal benefit per dollar spend है, एक सेकेंड, तो हमारा जो marginal benefit per dollar spend है अगर वो इक्वल आ जाता है दोनों गुड्स का तो मतलब कि वो हम उस चॉइस को कंसीडर कर सकते हैं। और कब कंसीडर कर सकते हैं, जब हमारा जो बजट है वो कम्प्लीटली एग्जॉस्ट हो जाए या फिर उसमें इतने पैसे नहीं बचे कि हम आगे प्रोसीड कर पाएँ। दूसरी हमारी कंडीशन थी कि हम कंपेयर करेंगे अपने marginal benefit per dollar spend को, ना कि सिर्फ मार्जिनल बेनिफिट को। तो यहाँ पर मैंने सिर्फ दो ही वैल्यूज़ को निकाला है क्योंकि मैं यहाँ पर देख सकती हूँ कि अगर मैं स्वेटर की बात करती हूँ तो स्वेटर में ऑलरेडी मेरा यहाँ पर टू आ रहा है और यहाँ पे तो मेरे सेकंड में ही टू आ गया। तो मैं नीचे वैल्यूज़ को निकालने से पहले ही इसे कंपेयर करना चाहती हूँ कि अगर मैं ये कॉम्बिनेशन लेती हूँ तो क्या मेरी सारी चीज़ें सही रहेंगी। तो यहाँ पे टू तो आ गया। दूसरी कंडीशन है कि यहाँ पे मेरा बजट कुछ ऐसा तो नहीं है कि कुछ बच जाता है जिससे मैं कुछ और भी ख़रीद सकती हूँ। तो यहाँ पे अगर मैं सिक्स स्वेटर ख़रीद रही हूँ प्लस मैं एक जीन्स ख़रीद रही हूँ और मेरा बजट क्या है थ्री हंड्रेड। ये हमने अपनी लास्ट वीडियो में देखा था कि जो हमारा बजट था वो थ्री हंड्रेड था। अगर मैं छः स्वेटर ख़रीद रही हूँ तो यहाँ पर स्वेटर का प्राइस तो ट्वेंटी फाइव है, प्लस अगर मैं एक जीन्स ख़रीद रही हूँ तो मेरी एक जीन्स का प्राइस सेवेंटी फाइव है। क्या ये हमारा थ्री हंड्रेड के इक्वल है या फिर कुछ हमारे पैसे ऐसे तो नहीं बच जाते कि मैं एक और एक्स्ट्रा स्वेटर या जीन्स ख़रीद सकती हूँ। तो यहाँ पर अगर मैं इसे कैलकुलेट करती हूँ तो यहाँ पर आ जाएगा हमारा वन फिफ्टी, प्लस यहाँ पर एक सेकेंड, यहाँ पर जो हमारी क्वांटिटी है वो मैंने यहाँ पर गलती से वन लिख दिया। यहाँ पर हम जीन्स की दो क्वांटिटी को परचेज़ कर रहे हैं। यहाँ पर जो ये लाइन जा रही है हम देख सकते हैं कि ये हमारी टू पर जा रही है, तो हम दो क्वांटिटी ऑफ जीन्स खरीद रहे हैं और यहाँ पर हम सिक्स क्वांटिटी ऑफ स्वेटर खरीद रहे हैं। तो यहाँ पर ये टू आ जाएगा और यहाँ पर हमारा सिक्स जीन्स आ सिक्स स्वेटर आ जाएगा। तो यहाँ पर two multiply by seventy five again हमारा वन फिफ्टी हो जाएगा, जिसमें हमारी जो बिल्कुल एग्जैक्टली बजट के इक्वल है। यहाँ पे हमारा कोई भी बजट जो है वो बच नहीं रहा इतना कि हम कुछ और आगे भी परचेज़ कर सकते हैं। अगर मैं इसे इरेज कर देती हूँ एक सेकेंड, तो ये हमारी ऑप्टिमल चॉइस हो गई, मतलब कि ये हम कॉम्बिनेशन अब इसे कंसीडर कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं एक और कॉम्बिनेशन लिख सकती हूँ। पहला तो मैंने चूज़ करा था फिफ्टी प्राइस पर तीन क्वांटिटी, अगर सेवेंटी फाइव प्राइस होता है तो उस पर मैं दो क्वांटिटी ऑफ जीन्स खरीद रही हूँ। अब नेक्स्ट अगर हम प्राइस की बात करें तो यहाँ पर हमने प्राइस लिया था अपना हंड्रेड। अगर मैं मार्जिनल बेनिफिट पर डॉलर स्पेंड निकालती हूँ अपना हंड्रेड डॉलर पर, तो वो क्या हो जाएगा, एक सेकेंड, तो उसमें मैं अपने मार्जिनल बेनिफिट को डिवाइड कर दूँगी। अब यहाँ पर इसके लिए इसको ना इरेज कर देते हैं, बट यहाँ पर हमारा पर डॉलर स्पेंड ही निकल रहा है क्योंकि यहाँ पे हमारे और भी प्राइजेज आएंगे तो जगह नहीं बचेगी। तो यहाँ पर इसको मैंने ऐसे लिख दिया, ये यहाँ पर सेम, ओके। तो फिर हाँ, तो अगर हम अपनी मार्जिनल बेनिफिट पर डॉलर स्पेंड निकाल रहे हैं हंड्रेड प्राइस पर, तो उस केस में हम इन सबको हंड्रेड से डिवाइड कर देंगे, तो ये तो काफ़ी सिंपल ही आ जाएगी हमारी वैल्यूज़। अगर हम बात करें अपने फर्स्ट यूनिट की, तो हमारी वैल्यू आ जाएगी यहाँ पर वन पॉइंट सिक्स, हमारा one sixty divided by hundred one point six हो गया। सेकेंड यूनिट की अगर हम बात करें तो हम निकाल सकते हैं इसकी तो वैल्यू सबकी ईजिली, लेकिन यहाँ पर हमारा वन पॉइंट सिक्स जो है वो हमारा यहाँ पर डायरेक्टली मैच हो रहा है। तो हम यहाँ पे स्टॉप कर कर इस कॉम्बिनेशन को एक बार वेरीफाई कर सकते हैं कि क्या ये सही है, लाइक इसमें हमारा बजट कोई इतना तो नहीं बच रहा कि हम आगे भी कुछ खरीद लें। तो अगर हम इसे स्टॉप करते हैं यहाँ पर एक सेकेंड, वैसे अगर हम इसकी आगे भी वैल्यूज़ निकालते हैं तो हम देख सकते हैं कि हमारी जो वैल्यूज़ है वो काफ़ी ज़्यादा कम होने लगेगी। यहाँ पर वन पॉइंट फाइव आ जाएगी, देन उसके बाद हमारी वन आ जाएगी, और वन से यहाँ पर तो आ, हम देख सकते हैं कि यहाँ पे तो हमारी वन है ही नहीं कहीं पर भी। तो अगर हम इसको कंपेयर करें कि हमारा ये कॉम्बिनेशन सही है कि नहीं, जहाँ पे हमारा रेशियो मैच कर गया, ये वन पॉइंट सिक्स इसका और यहाँ पर वन पॉइंट सिक्स इसका, तो हम देख सकते हैं कि ये कॉम्बिनेशन क्या है कि इसमें हम आठ स्वेटर ख़रीद रहे हैं प्लस हम वन जीन्स ख़रीद रहे हैं, और हमारा बजट कितना है वो हमारा एग्जैक्ट सेम है, उसमें कोई भी चेंजेस नहीं आए। तो अगर हम एट स्वेटर ख़रीद रहे हैं तो यहाँ पर हमारा एट मल्टीप्लाई बाय ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, प्लस यहाँ पर हमारा डायरेक्टली आ जाएगा हंड्रेड, क्योंकि यहाँ पर हमारी जीन्स का जो प्राइस है वो हंड्रेड है इस बार, और अगर उसे वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो वो हंड्रेड ही रहेगा। फिर अगर हम यहाँ पे बजट हमारा सेम है, अगर हम इसे सॉल्व करते हैं तो हम देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारी जो वैल्यू है वो टू हंड्रेड आ जाएगी, प्लस यहाँ पर हंड्रेड आ जाएगी, और वो हमारी थ्री हंड्रेड के बिल्कुल इक्वल है। यहाँ पे हमारा बिल्कुल भी बजट बच नहीं रहा है, तो हम इस कॉम्बिनेशन को कंसीडर कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमारा एक और पॉइंट आ गया, हमारी हंड्रेड प्राइस पर हम कितनी क्वांटिटी डिमांड कर रहे हैं जीन्स की, वन। देन उसके बाद अगर हम अपनी प्राइस को कम कर देते हैं तो इस बार हमारा प्राइस जो है वो ट्वेंटी फाइव डॉलर हो गया। फिर यहाँ पर हमारी same marginal benefit per dollar spend, अगर हम अब अपने मार्जिनल बेनिफिट को डिवाइड करते हैं ट्वेंटी फाइव से तो हमारी वन यूनिट की वैल्यू आ जाएगी सिक्स पॉइंट फोर, देन सेकेंड की आ जाएगी सिक्स, फिर उसके बाद यहाँ पर आ जाएगी हमारी फोर। अच्छा, ये वैल्यूज़ कैसे आ रही हैं, हम इन वैल्यूज़ को डिवाइड कर रहे हैं हमारी ट्वेंटी फाइव से प्राइस से, तो हमारा ये आ जाता है। देन उसके बाद यहाँ पर फोर के बाद हमारी वैल्यू आ जाएगी थ्री पॉइंट टू, फिर उसके बाद आ जाएगी हमारी one point two and then so on. तो अब यहाँ पर हम देख सकते हैं कि हमारी जो भी वैल्यूज़ है वो बिल्कुल मैच नहीं कर रही है। हम देख सकते हैं कि हमारा कोई भी रेशियो मैच नहीं कर रहा, यहाँ पे ना तो ये इसमें से कोई भी यहाँ पर मैच नहीं कर रहा। इसके नीचे लाइक हमने इसके नीचे वैल्यूज़ क्यों नहीं निकाली, क्योंकि यहाँ पे अगर हमारा वन पॉइंट टू हो गया है ऑलरेडी, यहाँ पे हमारा वन, ये पॉइंट्स में है सारी चीज़ें, अगर यहाँ पे हमारा वन पॉइंट टू हो गया है तो यहाँ पे तो वन पॉइंट टू तक तो कोई पहुँचा ही नहीं है, इतना कम किसी का है भी नहीं। तो हम देख सकते हैं कि इन पांच वैल्यूज़ का यहाँ पर कोई भी मैच नहीं है। अब इसमें क्या करेंगे हम, तो हमारी बुक में क्या गिवन है, एक सेकेंड, यहाँ पर हमारी बुक में गिवन है कि अगर हम आ, हमारा जो प्राइस है वो ट्वेंटी फाइव हो जाता है तो उस केस में हम जीन्स की कितनी क्वांटिटी की डिमांड करेंगे, वो है हमारी फोर। अब यहाँ पर अगर हम फोर का marginal benefit per dollar spend देखते हैं तो वो है हमारा थ्री पॉइंट टू। अब अगर हम थ्री पॉइंट टू कंज्यूम कर रहे हैं, थ्री पॉइंट टू पर हम ले रहे हैं, तो अगर हम चार अपनी जीन्स ले रहे हैं तो ट्वेंटी फाइव प्राइस पर हम अपने स्वेटर को कितना परचेज़ करेंगे। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि अगर हम यहाँ पे ट्वेंटी फाइव हमारा स्वेटर है प्लस हमारी इस बार ट्वेंटी फाइव पर ही जीन्स है, जो कि हमारा बजट है थ्री हंड्रेड का। अगर हम यहाँ पर क्वांटिटी परचेज़ कर रहे हैं जीन्स की फोर, हमें बताया हुआ है कि हम फोर परचेज़ करते हैं, तो उस केस में हमारी एस की वैल्यू आ जाएगी। यहाँ पर अगर हम फोर ले रहे हैं जे को तो हमारी एस की वैल्यू क्या हो जाएगी, एट। तो यहाँ पर अगर हम अपने टेबल में देखें तो अगर हम एट क्वांटिटी परचेज़ करते हैं दैट मीन्स कि हम ये वाली क्वांटिटी को परचेज़ कर रहे हैं। अब इसका मीनिंग क्या हुआ, यहाँ पर हमारा जो रेशियो है ये हम देख सकते हैं कि ये जो हमारा रेशियो है ये बिल्कुल भी मैच नहीं कर रहा। बट अगर हम इसको उस सेंस में समझे जो हमने पहले देखा कि लेट सपोज़ कि रेशियो को इग्नोर करते हैं और अगर हम जस्ट कंपेयर करके अपनी परचेज़ देखते हैं तो हम देख सकते हैं कि अगर हम इसका फर्स्ट यूनिट कंपेयर करें, फर्स्ट अपने यूनिट का marginal benefit per dollar spend compare करें और इसका कंपेयर करें तो हम किससे परचेज़ करेंगे, हम देखेंगे कि जीन्स का ज़्यादा है तो हमने एक जीन्स ले ली। देन उसके बाद हम फिर से अपनी सेकंड जीन्स को परचेज़ करेंगे या फिर फर्स्ट स्वेटर को परचेज़ करेंगे। तो अगर हम इन दोनों को कंपेयर करते हैं तो अगेन हमारे जीन्स में ज़्यादा फ़ायदा है तो मैंने फिर से जीन्स ख़रीद ली। देन उसके बाद अब मैं थर्ड जीन्स ख़रीदूँ या फिर मैं एक स्वेटर ख़रीदूँ तो मैं इन दोनों को कंपेयर करूँगी। यहाँ पे हमारा फोर फोर इक्वल तो है बट यहाँ पर हमारा जो बजट है वो कम्प्लीटली एग्जॉस्ट नहीं होने वाला। हम देख सकते हैं कि अगर मैं तीन जीन्स ख़रीदती हूँ या फिर मैं अपना एक स्वेटर ख़रीदती हूँ तो क्या मेरा बजट कंप्लीट हो जाएगा। तो जो मेरे जीन्स का प्राइस है वो तो मेरा यहाँ पर ट्वेंटी फाइव है और मेरे यहाँ पर स्वेटर का भी प्राइस जो है वो ट्वेंटी फाइव है। तो यहाँ पर ये बिल्कुल भी इक्वल नहीं होगा। इनफैक्ट मेरे बहुत ज़्यादा अमाउंट ऑफ मनी बचेगी। अगर मैं इसे फिर भी सॉल्व करती हूँ, यहाँ पर सेम वैल्यू आ जाएगी, यहाँ पर मेरा सेवेंटी फाइव आ जाएगा और यहाँ पर मेरा ट्वेंटी फाइव आ जाएगा जो कि हो जाएगा मेरा हंड्रेड। यहाँ पर हम देख सकते हैं कि ये वैल्यू कितनी ज़्यादा कम है थ्री हंड्रेड से। अब अगर मेरे इतना बजट बच रहा है तो ऑब्वियसली मैं आगे प्रोसीड करूँगी और मैं और भी जीन्स और स्वेटर को ख़रीदूँगी। तो इस केस में हम इस कॉम्बिनेशन को तो चूज़ नहीं करने वाले। देन उसके बाद अगर हम आगे बढ़ते हैं, लेट सपोज़ क्योंकि हमारे पास इतने सारे पैसे हैं हम दोनों को ख़रीद सकते हैं, तो मान लो कि हम यहाँ पर इस जीन्स को भी ख़रीद लेते हैं और इस स्वेटर को भी ख़रीद लेते हैं। तो उसके बाद हमारा नेक्स्ट ऑप्शन क्या आता है कि मैं अपनी फोर्थ जीन्स को ख़रीदूँ या फिर मैं अपने सेकंड स्वेटर को ख़रीदूँ। तो अगर मैं इनको कंपेयर करूँगी तो उसमें मुझे स्वेटर में ज़्यादा फ़ायदा हो रहा है तो मैं एक और स्वेटर ख़रीद लूँगी। देन उसके बाद मैं थर्ड स्वेटर को अपनी फोर्थ जीन्स के marginal benefit per dollar spend से कंपेयर करती हूँ तो उस केस में मुझे फ़ायदा किस में हो रहा है, जीन्स में। देन उसके बाद अगर मैं बाकी देखती हूँ कि अगर मैं फिफ्थ जीन्स को कंपेयर करती हूँ अपने थर्ड स्वेटर से तो मेरा स्वेटर में ज़्यादा फ़ायदा है। देन उसके बाद मैं जब तक कंपेयर करती रहूँगी उन सब में मेरा स्वेटर में ही फ़ायदा है, क्योंकि हम देख सकते हैं कि ये सारे रेशियो हमारे 1.2 से ज़्यादा है। इनफैक्ट हमारे सारे ही रेशियो 1.2 से ज़्यादा है। बट हम कब तक परचेज़ करेंगे, जब तक हमारा बजट जो है वो कम्प्लीटली एग्जॉस्ट नहीं हो जाता। तो हम देख सकते हैं कि 3.2 तक तो हमें जीन्स को परचेज़ करना ही करना है, उसके बाद हम इसे परचेज़ नहीं करेंगे क्योंकि हमारा जो marginal benefit per dollar spend है वो कम है। तो ये हमारा फिक्स हो गया कि हमें यहाँ पर चार क्वांटिटी को ही परचेज़ करना है, उसके बाद हमें बेनिफिट इतना नहीं हो रहा, उसके बाद तो हम स्वेटर को ही खरीदेंगे। तो अगर हम चार जीन्स को ख़रीदते हैं तो उस केस में हम कितने स्वेटर को परचेज़ करेंगे, तो हमने यहाँ पे निकाला था आठ स्वेटर को। तो हम तब तक परचेज़ करते रहेंगे जब तक हमारा बजट जो है वो कम्प्लीटली एग्जॉस्ट नहीं हो जाता या फिर इतना तो हो नहीं जाता कि हम उससे आगे प्रोसीड ना कर पाएँ। तो वो है हमारी एट क्वांटिटी ऑफ स्वेटर। तो यहाँ पे हमारा जो कॉम्बिनेशन है वो ये कॉम्बिनेशन है। तो यहाँ पर अगर हम अपने पॉइंट को देखें तो हमारा जो पॉइंट है बुक में वो लिया हुआ है ट्वेंटी फाइव प्राइस पर फोर क्वांटिटी ऑफ जीन्स। अब हम यहाँ पर देख सकते हैं सिंपली कि जो हमारा रेशियो है वो हमारा मैच नहीं हुआ, हमारा जो डिसीजन रूल है वो यहाँ पर वर्क नहीं करा, बट स्टिल हमने अपनी समहाउ लॉजिक को यूज़ कर कर अपनी वैल्यू को निकाल लिया। तो इन केस अगर ऐसा होता है तो हम डायरेक्टली हमारा जो हमने आ, उसमें भी पढ़ा था कि जो हमारा इनडिविजिबल गुड होते हैं उसमें अगर ऐसी सिचुएशन आती है तो उसमें अगर हमारा डिसीजन रूल वर्क नहीं करता तो उस केस में स्टिल हम कंपेयर करते हैं कि हमारा मार्जिनल बेनिफिट पर डॉलर स्पेंड किसका ज़्यादा है एंड हम जिसका ज़्यादा है उसको परचेज़ करते चले जाते हैं। तो यहाँ पे हमने वही सिंपल लॉजिक वाला रूल लगाया है, अगर हमारा डिसीजन रूल मैच नहीं करता है तो जिसका मार्जिनल बेनिफिट पर डॉलर स्पेंड ज़्यादा है उसको ख़रीदते रहो जब तक तुम खरीद सकते हो, फिर अगर बजट जहाँ तक ख़त्म हो जाता है वहाँ पे रुक जाओ। तो ये आ गए हमारे चार पॉइंट, हमारा प्राइस और हमारी क्वांटिटी डिमांडेड जीन्स के लिए। यहाँ पे एक सेकेंड, ये हमारा प्राइस और क्वांटिटी डिमांडेड जीन्स के लिए। अब इससे तो हम अपने Demand Curve को ड्रॉ कर सकते हैं, इन चारों पॉइंट को प्लॉट करके हम अपने Demand Curve को ड्रॉ कर सकते हैं। तो वो हमने अपनी नेक्स्ट स्लाइड में डायरेक्टली ड्रॉ किया हुआ है। तो ये हमारा वही चार पॉइंट्स को शो कर रहा है जो मैंने पीछे बताया कि ये वैल्यूज़ बुक में क्यों लिखी हुई हैं, किस तरीके से हमने अपनी बायर्स की प्रॉब्लम को यूज़ करके अपने Demand Curve को ड्रॉ किया हुआ है। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो जैसे जैसे हमारा प्राइस इंक्रीज़ हो रहा है तो हमारी क्वांटिटी डिमांडेड जो है वो कम होती जा रही है। हमारा प्राइस यहाँ से ट्वेंटी फाइव से फिफ्टी हुआ तो हमारी जो क्वांटिटी डिमांडेड है वो फोर से थ्री हो गई, फिर फिफ्टी से सेवेंटी फाइव और इंक्रीज़ हुआ तो हमारी क्वांटिटी डिमांडेड टू हो गई, फिर हंड्रेड हुआ तो हमारी क्वांटिटी डिमांडेड वन हो गई। जैसे जैसे हमारा प्राइस इंक्रीज़ हुआ हमारी क्वांटिटी डिमांडेड कम हो गई। देन अगर हम इस सेम चीज़ को ग्राफ में भी देखें तो हम देख सकते हैं कि हमारा जो डाउनवर्ड स्लोपिंग Demand Curve है वो यही नेगेटिव रिलेशन को शो करता है हमारी प्राइस और डिमांड के बीच में। अगर हम इन पॉइंट्स को लेट सपोज ज्वाइन भी कर देते हैं, अम, ये हो गया। यहाँ पर हम देख सकते हैं कि जैसे जैसे हमारा क्वांटिटी डिमांडेड हम इंक्रीज़ करते जा रहे हैं तो उस केस में हमें अपने प्राइस को कम करना पड़ रहा है। इसका उल्टा भी देख सकते हैं कि जैसे जैसे हम अपने प्राइस को इंक्रीज़ कर रहे हैं तो उस केस में हमें अपनी क्वांटिटी डिमांड को कम करना पड़ रहा है। ये हमारा नेगेटिव रिलेशन शो करता है हमारे प्राइस और क्वांटिटी डिमांडेड के बीच में।
अब अगर इस सेम चीज़ में हम एक न्यू कॉन्सेप्ट को समझें तो हम बात करेंगे हमारे Consumer Surplus की। तो Consumer Surplus, अच्छा हमने जब चैप्टर की स्टार्टिंग में बात करी थी हमारे INCENTIVES की, हमारे लेट सपोज INCENTIVES की, तो अब हम बात करेंगे पूरे INCENTIVES की कि हमने उसकी बात क्यों करी थी। अभी तक हमने इतनी सारी चीज़ें समझी तो हमने कंज्यूमर के बिहाफ पर समझी, उनके बिहेवियर, उनकी चीज़ों को देखा, उनकी प्रॉब्लम्स को देखा। अब हम बात करेंगे INCENTIVES की। तो INCENTIVES हम कैसे मेजर करते हैं, तो हम उसमें अपने कंज्यूमर के सरप्लस को मेजर करते हैं। हमारा कंज्यूमर का सरप्लस क्या होता है? कंज्यूमर का सरप्लस का हमारा बेसिक सा फॉर्मूला है हमारा, हमारी विलिंगनेस टू पे माइनस में हमारा एक्चुअल अमाउंट जो हम पे करते हैं। तो हमारा Consumer Surplus क्या है कि जो हमारी विलिंगनेस टू पे है उससे हम एक्चुअल अमाउंट जो हमारा बायर पे करता है उसको माइनस कर देते हैं। इसका क्या मतलब हुआ, हम अगर कंज्यूमर हैं तो अगर हम, जैसे हमने Demand Curve में भी देखा हुआ है कि हमारा जो Demand Curve है वो क्या शो कर रहा है कि ये जो हमारी क्वांटिटी है, हम इन क्वांटिटी पे देख सकते हैं कि हम मैक्सिमम अमाउंट कितना पे करेंगे, वो हमारी विलिंगनेस टू पे शो करती है। हमारी विलिंगनेस टू पे क्या शो करती है कि एक बायर की मैक्सिमम अमाउंट जो वो पे करना चाह रहा है क्वांटिटी के लिए, वो हमारा ये शो करता है। और वो कैसे शो करता है, हमारी हाइट शो करती है Demand Curve की। ये सब चीज़ें हमने ऑलरेडी पढ़ी हुई हैं। तो यहाँ पर अगर हम इसे देखें तो हमारी विलिंगनेस टू पे क्या है, अगर हम एक क्वांटिटी ऑफ जीन्स खरीद रहे हैं तो मी एज अ बायर मैं कितनी विलिंग हूँ पे करने के लिए उसके लिए, तो मैक्सिमम अमाउंट जो मैं पे करने के लिए तैयार हूँ वो है हंड्रेड रुपीज़। हंड्रेड डॉलर में मैं उस जीन्स को ख़रीद लूँगी, उससे ज़्यादा होगा तो मैं नहीं ख़रीदूँगी, और अगर उससे कम होगा तो ये मेरे लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात है, ये मेरे लिए काफ़ी इंसेंटिव वाली बात होगी, ये मेरा Consumer Surplus होगा। इसको मैं आगे फिर से एक्सप्लेन करूँगी। तो अगर हम पहले इसे समझें कि हमारा विलिंगनेस टू पे क्या है, तो जो मैक्सिमम अमाउंट मैं पे करने के लिए तैयार हूँ अपनी क्वांटिटी पर, वो है मेरा विलिंगनेस टू पे। सिमिलरली अगर एक और देखते हैं तो लेट सपोज़ कि अगर मैं चार जीन्स खरीदती हूँ तो उस केस में मैं मैक्सिमम अमाउंट कितना पे करने के लिए तैयार हूँ, तो वो मेरी हाइट हो गई Demand Curve की, और वो कितनी है ट्वेंटी फाइव डॉलर। तो अगर मैं चार जीन्स खरीद रही हूँ तो मैं एज अ बायर मैं कितना अमाउंट मैक्सिमम पे करने के लिए तैयार हूँ चार जीन्स के लिए, तो वो है मेरा ट्वेंटी फाइव डॉलर। ओके, देन उसके बाद अगर हम बात करें अपने सेकेंड टर्म की, वो है हमारा एक्चुअल अमाउंट जो बायर पे करता है। एक्चुअल अमाउंट जो बायर पे करता है वो क्या होता है, हमारा मार्केट का प्राइस।
अब इसका क्या मीनिंग हुआ, तो अगर हम इसको एग्जांपल के बेस पर समझें तो लेट सपोज़ कि अगर हम मार्केट जाते हैं कोई ड्रेस लेने के लिए, या फिर अगर हम कोई ऑनलाइन शॉपिंग भी कर रहे हैं, यहाँ पर अगर हम बात करें कि अगर हम कोई ऑनलाइन भी शॉपिंग करते हैं तो अगर हम कुछ भी परचेज़ करते हैं उसके लिए हमारे अंदर एक इमेज आती है कि मैं मैक्सिमम अमाउंट तो उसके लिए इतना पे करने के लिए तैयार हूँ। मतलब कि अगर मुझे कोई चीज़ बहुत अच्छी लगी तो मैं उसके लिए, या फिर कैसी भी लगी तो उसके लिए मैं मैक्सिमम अमाउंट जो पे करने के लिए तैयार हूँ, मान लो कि वो है थाउजेंड रुपीज़। अब इसमें हमारा ये तो हो गया हमारी विलिंगनेस टू पे, मेरी ये मैंने देखी ड्रेस या फिर ऑनलाइन देखी या फिर फेस टू फेस देखी, मेरे को अंदर थॉट आया कि मैं मैक्सिमम अमाउंट तो इसके लिए इतना ही पे करूँगी। अब इसके रीज़न हो सकते हैं कि मेरे पास हो सकता है कि मुझे बजट ही इतना हो कि मुझे इतने में ख़रीदना है। दूसरा हो सकता है कि हमें कभी-कभी ऐसे भी लगता है कि अगर हम कोई चीज़ देखते हैं तो हमें लगता है कि ये इतना तो वर्थ करती है, इससे ज़्यादा तो इसके लिए देने के लिए कोई फ़ायदा नहीं है, इससे ज़्यादा तो ये वर्थ इट नहीं करती कि हम इसके लिए इतना ज़्यादा पे करें, इससे कुछ ज़्यादा पे करें। तो अगर मैं अपनी विलिंगनेस टू पे की बात करूँ तो हो सकता है कि मैंने एक ड्रेस का ड्रेस को देखा और मैंने देखा कि इसके लिए मैं इतना ही पे करने के लिए तैयार हूँ, ना इससे ज़्यादा पे करूँगी मैं, और कम तो अगर मुझे मिल जाए तो मुझे फ़ायदा ही है। लेट सपोज़ कि अगर उसका मार्केट का प्राइस हमारी विलिंगनेस टू पे से कम निकल जाता है तो ये तो हमारे लिए फ़ायदा ही है ना। अगर मैं उसके लिए हज़ार रुपये पे करने के लिए तैयार हूँ बट मुझे वो उससे कम में मिल गया, तो उसमें जो मेरा Consumer Surplus है वो पॉजिटिव में हो जाएगा। यहाँ पर हम देख सकते हैं कि अगर मेरी विलिंगनेस टू पे ज़्यादा होगी मेरे एक्चुअल अमाउंट से जो मैं पे कर रही हूँ मार्केट के प्राइस से, तो उसमें मेरा Consumer Surplus तो पॉजिटिव में होएगा। सिमिलरली अगर मैं इसका उल्टा केस देखूँ यहाँ पर कि अगर एक सेकेंड कि अगर मेरा जो मार्केट का प्राइस है वो ज़्यादा में निकल गया, मैं लेने के लिए गई ड्रेस और मैंने देखा कि इसके लिए तो मैं यार सिर्फ थाउजेंड रुपीज़ ही पे करने के लिए तैयार हूँ मैक्सिमम, लेकिन मेरा मार्केट का प्राइस उसने बता दिया थाउजेंड से ज़्यादा, तो उस केस में मैं या तो उससे नहीं ख़रीदूँगी। दूसरी बात कि अगर मैं ख़रीदती भी हूँ तो उस केस में जो मेरा Consumer Surplus है वो नेगेटिव हो जाएगा। यहाँ पर हम देख सकते हैं कि अगर मेरा एक्चुअल अमाउंट ज़्यादा हो जाएगा मेरी विलिंगनेस टू पे से, तो मेरा Consumer Surplus जो है वो नेगेटिव में हो जाएगा। तो अगर हम इस सेम चीज़ को Consumer Surplus को अपने Demand Curve से समझें तो हम देख सकते हैं कि विलिंगनेस टू पे हमें पता चल गई कि वो हमारी हाइट शो करती है कि अगर मैं ये क्वांटिटी परचेज़ करती हूँ तो मैं उसके लिए मैक्सिमम अमाउंट कितना पे करने के लिए तैयार हूँ, मेरी Demand Curve की हाइट जो कि है फिफ्टी डॉलर। ये हो गई हमारी विलिंगनेस टू पे, हमारी हाइट शो कर रही है जो। लेकिन अगर हम बात करें मार्केट के प्राइस की, तो लेट सपोज़ यहाँ पर हम मार्केट का प्राइस ले लेते हैं हमारा फिफ्टी, फिफ्टी डॉलर हमने ले लिया मार्केट का प्राइस, ये हमारा हो गया मार्केट का प्राइस।
अब यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं, लेट सपोज कि जो ये हमारा Demand Curve है ये बिल्कुल यहाँ से जॉइंड है पूरा, ऊपर से भी और हमारा नीचे से भी। तो अगर हम बात कर रहे हैं अपने consumer surplus की, तो अगर यहाँ पर हम अपने consumer surplus को देखें तो अगर मैं एक क्वांटिटी परचेज़ करती हूँ तो उसके लिए मैं मैक्सिमम अमाउंट कितना पे करने के लिए तैयार हूँ, तो वो मेरी हाइट हो गई हंड्रेड डॉलर। लेकिन यहाँ पर अगर हम बात करें consumer surplus की तो वो हमारा क्या हो जाएगा, यहाँ पर अगर हम बात करें अपने consumer surplus की, मान लो ये जो हमारा ग्राफ है वो बस यहीं तक है, क्योंकि हमारी बुक में भी यहीं तक शो किया हुआ है, तो हम मान लेते हैं कि जो हमारा ग्राफ है वो यहीं तक है। तो अगर हम consumer surplus की बात कर रहे हैं तो ये मेरा मार्केट का प्राइस हो गया, लेकिन ये मेरी विलिंगनेस टू पे हो गई। तो मैं अपनी विलिंगनेस टू पे से अपने मार्केट के प्राइस को माइनस कर दूंगी तो वो हो जाएगा मेरा फिफ्टी डॉलर, हंड्रेड माइनस फिफ्टी तो फिफ्टी डॉलर हो जाएगा। तो यहाँ पर जो भी ये मेरा एरिया है ये मेरा consumer surplus हो जाएगा। अगर मैं एक क्वांटिटी परचेज़ करती हूँ जीन्स की तो ये मेरा फिफ्टी डॉलर consumer surplus हो गया, जो कि मैं देख सकती हूँ कि पॉजिटिव है। सिमिलरली लेट सपोज कि अगर मैं दो जीन्स खरीदती हूँ तो उस केस में मेरा consumer surplus क्या होगा। तो पहले हम बात करेंगे हमारी विलिंगनेस टू पे की। तो हमारी विलिंगनेस टू पे क्या है, यहाँ पर मेरी विलिंगनेस टू पे क्या है, मेरी हाइट ऑफ Demand Curve जो कि है मेरी सेवेंटी फाइव, यहाँ पर मैं देख सकती हूँ कि वो सेवेंटी फाइव है। मेरा मार्केट का प्राइस कितना है, वो मेरा फिफ्टी डॉलर है। तो मेरा consumer surplus क्या होगा, मेरा सेवेंटी फाइव माइनस मेरा फिफ्टी डॉलर, मतलब मेरी विलिंगनेस टू पे माइनस में जो मेरा एक्चुअल अमाउंट जो मैं पे कर रही हूँ ख़रीदने के लिए दो जीन्स को, तो वो मेरा हो जाएगा यहाँ पर ट्वेंटी फाइव। तो यहाँ पर जो मेरा consumer surplus है वो हो जाएगा यहाँ पे ट्वेंटी फाइव। सिमिलरली अगर मैं क्वांटिटी थ्री की बात करूँ तो यहाँ पर मेरा विलिंगनेस टू पे कितना है, तो मैं देख सकती हूँ कि मेरी विलिंगनेस टू पे फिफ्टी है, पर मेरा मार्केट का प्राइस भी ऑलरेडी फिफ्टी है। तो अगर मैं फिफ्टी माइनस फिफ्टी करती हूँ, मेरी विलिंगनेस टू पे माइनस में एक्चुअल अमाउंट दोनों ही फिफ्टी है, तो मैं फिफ्टी माइनस फिफ्टी करूँगी तो इस केस में जो मेरा consumer surplus है वो कुछ भी नहीं होगा। सिमिलरली अगर मैं चार क्वांटिटी खरीदती हूँ तो उसमें मैं मैक्सिमम अमाउंट पे करने के लिए कितना तैयार हूँ, मेरी विलिंगनेस टू पे मेरी हाइट ऑफ Demand Curve है, उसके लिए हमारा ट्वेंटी फाइव है। अब मेरी विलिंगनेस टू पे मैं पच्चीस रुपये ही पे करने के लिए तैयार हूँ मैक्सिमम, लेकिन मेरा मार्केट का प्राइस कितना है वो है मेरा फिफ्टी। तो इस केस में हम देख सकते हैं कि जो मेरा consumer surplus है अगर मैं ये परचेज़ करती हूँ तो वो मेरा नेगेटिव में चला जाएगा। यहाँ पे जो मेरा consumer surplus होगा वो नेगेटिव में हो जाएगा, तो ये मैं परचेज़ नहीं करने वाली। अब ये सारी चीज़ें हमारी 5.4 में यहाँ पर गिवन है। हम देख सकते हैं consumer surplus जिसका फॉर्मूला क्या होता है, हमारी Difference between willingness to pay और हमारा एक्चुअल अमाउंट जो हम एक गुड के लिए पे करते हैं। सेम हमारा जो डायग्राम है वो यही शो कर रहा है कि मेरी हाइट ऑफ Demand Curve जो है वो हंड्रेड है और अगर मैं फिफ्टी डॉलर एक्चुअल अमाउंट पे करती हूँ तो मेरी विलिंगनेस टू पे माइनस में मेरा मार्केट का प्राइस, तो यहाँ पर जो मेरा Consumer Surplus है वो कितना हो जाएगा फिफ्टी। सिमिलरली अगर मैं अपनी सेकंड क्वांटिटी की बात करती हूँ तो यहाँ पे मेरी हाइट ऑफ Demand Curve मेरी विलिंगनेस टू पे है और वो कितनी है सेवेंटी फाइव, लेकिन मेरा मार्केट का प्राइस कितना है फिफ्टी डॉलर। तो मैं इन दोनों को अगर माइनस करती हूँ तो मेरा यहाँ पर आ जाएगा ट्वेंटी फाइव, ये मेरा Consumer Surplus हो गया यहाँ पर। देन उसके बाद इस केस में तो मेरा Consumer Surplus ही नहीं है क्योंकि कोई हाइट ही नहीं है। देन उसके बाद अगर हम यहाँ पर हाइट देखें तो मेरा नेगेटिव में आंसर चला जाएगा क्योंकि मेरी जो विलिंगनेस टू पे है वो कम होगी मेरे मार्केट के प्राइस से। यहाँ पर हम देख भी सकते हैं कि अगर हमारा जो हाइट है वो अगर अपवर्ड की साइड होती है तो उस केस में तो हमारा पॉजिटिव होता है, लेकिन नीचे की साइड अगर हम अपनी हाइट को देखें, जैसे ये लाइन ड्रॉ कर दी, नीचे की साइड अगर हमारी हाइट जाती है तो उस केस में हमारा Consumer Surplus नेगेटिव हो जाता है। लेकिन अगर हमारा पॉइंट, हमारी हाइट एग्जैक्टली इक्वल है हमारे मार्केट प्राइस से तो उसमें हमें कोई भी Consumer Surplus नहीं हो रहा। यहाँ पर हमें गिवन भी है कि ये हमारा डॉलर बेनिफिट को शो करता है जो हम परचेज़ कर पाते हैं हमारी जीन्स को फ्रॉम मार्केट में कितने प्राइस पर, फिफ्टी पर। तो उसमें हमारा जो डॉलर बेनिफिट है, जो हमारा Consumer Surplus है, वो हमारा ये हाइट शो कर रही है जो कि हमारा है यहाँ पर फिफ्टी हो रहा था यहाँ पे हमारा, और यहाँ पे हमारा ट्वेंटी फाइव हो रहा था, और यहाँ पे तो हमारा ज़ीरो हो रहा था। नाउ अब अगर हम बात करें हमारे मार्केट के Consumer Surplus की, तो उसे हम आगे देखते हैं कि हम उसे कैसे कैलकुलेट करते हैं। तो ये हमारा सेम डायग्राम है। देन उसके बाद अगर हम मार्केट के Consumer Surplus की बात करते हैं तो हम देख सकते हैं कि इससे ऊपर हमारा जो ये मार्केट का प्राइस था और इससे ऊपर सारा हमारा Consumer Surplus शो किया हुआ है। तो हम इसे यहाँ पर ऐसे भी बोल सकते हैं कि जो हमारा Consumer Surplus है वो क्या होता है हमारा below the Demand Curve and हमारा अबव द प्राइस। तो हमारा जो भी ये एरिया होगा, ये हमारा जो भी एरिया होगा, ये होगा हमारा Consumer Surplus। हम देख भी सकते हैं कि हमारा जो बिलो द Demand Curve है वो हमारा ये सारा एरिया हो गया। फिर उसके बाद हमारा अबव द प्राइस कौन सा एरिया है, वो मेरा ये सारा एरिया हो गया। इनका कॉमन एरिया जो बचा हमारा वो मेरा ये पूरा ट्रायंगल हो गया, ये होगा मेरा Consumer Surplus। तो हमारा जो एरिया का फॉर्मूला है उसे हम इस तरीके से भी देख सकते हैं कि हमारा Consumer Surplus पूरी मार्केट का क्या है। देन उसके बाद अगर हम बात करें कि हम इसे कैलकुलेट कैसे करते हैं कि हमारे पूरे मार्केट का Consumer Surplus हमें कैलकुलेट कैसे करना है, तो इसका फॉर्मूला क्या है, हमारे ट्रायंगल का formula half into base into height. अब यहाँ पर हमारा बेस क्या है, तो हम देख सकते हैं कि ये हमारे ट्रायंगल का बेस है। इसकी वैल्यू को कैसे निकालेंगे, तो हम देख सकते हैं कि ये हमारे यहाँ पर ज़ीरो से स्टार्ट है और यहाँ पर एंड कहाँ पर है, ये हमारा सिक्सटी से। हमारा ये सिक्सटी मिलियन जीन्स की बात हो रही है क्योंकि हमारी पूरी ओवरऑल पूरी मार्केट ऑफ जीन्स की बात हो रही है। तो यहाँ पर हमारा जो बेस है वो ज़ीरो से सिक्सटी, हमारा सिक्सटी आ गया, सिक्सटी माइनस ज़ीरो ये हमारा बेस आ गया। तो यहाँ पर हमने वैल्यू ले ली अपने बेस की सिक्सटी, सिक्सटी मिलियन। देन अगर हम बात करें हमारे ट्रायंगल की हाइट की, तो ये हमारी हाइट हो गई, ये पूरी हमारी हाइट हो गई। अब इसको हम निकालेंगे कैसे, तो हम देख सकते हैं कि ये जो हमारी हाइट है वो यहाँ से यहाँ तक है, मतलब कि हमारा जो ये पूरी हाइट है वो तो ज़ीरो से स्टार्ट है और वो हमारी इतनी हमें लेनी है। तो हम इसे कैसे निकालेंगे कि तो हम डायरेक्टली अपनी, अ, वन ट्वेंटी फाइव में से फिफ्टी को माइनस कर देंगे तो हमारी हाइट आ जाएगी। तो ये हो जाएगा हमारा सेवेंटी फाइव, मतलब कि यहाँ पर हम अपने, ये हमारी टोटल हाइट है पूरी, ये जो पूरी हाइट है वो हमारी वन ट्वेंटी फाइव है। इसमें से जब हम अपनी ये हाइट माइनस कर देंगे जो कि हमारी फिफ्टी है, तो हमारा ये वाली हाइट आ जाएगी। तो यहाँ पर हमने अपनी वन ट्वेंटी फाइव में से नीचे की हाइट माइनस कर दी है जो कि हमारी फिफ्टी है, तो ये हमारा सेवेंटी फाइव यहाँ पर आ गया। तो हम अपनी हाइट की वैल्यू डाल देंगे यहाँ पर। अब यहाँ पर हम थोड़ा काटा-पीटी करते हैं तो यहाँ पर ये आ जाएगा हमारा थर्टी। देन उसके बाद अगर हम इसे मल्टीप्लाई करते हैं तो जो हमारी वैल्यू है वो आ जाएगी टू टू फाइव ज़ीरो मिलियन, क्योंकि ये हमारी पूरी मार्केट की वैल्यू है, पूरे मार्केट का Consumer Surplus है। अगर हम इसे थाउजेंड से डिवाइड कर देते हैं तो यहाँ पर जो हमारी वैल्यू है वो आ जाएगी two point two five billion. Now अब हमने अपने चैप्टर की स्टार्टिंग में हमारा कंज्यूमर की प्रॉब्लम को समझा, देन उसके बाद हमने अपने कंज्यूमर्स की प्रॉब्लम्स को सबको एक साथ समझा, एंड देन हमने देखा कि कैसे हम अपनी क्वांटिटी को चूज़ करते हैं कि हमें कितनी क्वांटिटी का क्या ख़रीदना है अपनी गिवन बजट में। उसके बाद हमने अपनी कंज्यूमर की प्रॉब्लम से अपनी Demand Curve को ड्रॉ करना सीखा। देन उसके बाद हमने अपने Demand Curve से Consumer Surplus को देखा कि वो हम कैसे देखते हैं।
अब अगर हम बात करें CONSUMER SURPLUS की कि हमने क्यों पढ़ा है CONSUMER SURPLUS, तो हमारा जो CONSUMER SURPLUS है वो क्या शो करता है कि जो भी हमारा बायर मार्केट में पार्टिसिपेट करता है, एंटर करता है, कुछ खरीदने जाता है, तो उसे उससे कैसे बेनिफिट रिसीव होते हैं, किस तरीके से बेनिफिट रिसीव होते हैं, उसको क्या इंसेंटिव रिसीव होता है। तो अब हम बात करेंगे कि हमारे INCENTIVES क्या होते हैं। फाइनली अब हम समझेंगे कि हमारे INCENTIVES किस तरीके से हम एज अ बायर रिसीव करते हैं, तो उसे हम अपनी नेक्स्ट स्लाइड में देखते हैं। तो यहाँ पर हमें शो किया हुआ है कि हमारा जो CONSUMER SURPLUS है वो कम हो जाएगा। मैं एज अ बायर मैं अपने CONSUMER SURPLUS को खो दूंगी अगर मार्केट का प्राइस गुड के लिए इंक्रीज़ हो जाता है। तो ये सिचुएशन तो हम देखेंगे कि ऐसा क्यों होता है, किस तरीके से ये वर्क करता है। बट अगर हम बात करें INCENTIVES की तो हम देख सकते हैं, जैसे मैंने चैप्टर की स्टार्टिंग में बात करी थी कि अगर हमारी गवर्नमेंट या पॉलिसी मेकर कोई भी पॉलिसी लाते हैं तो वो एकदम से ऐसे मार्केट में नहीं ले आकर लेकर आ जाते हैं कि उन्होंने कुछ पॉलिसी डिसाइड करी कि हाँ इससे ऐसे ऐसे कुछ वर्क करेगा, तो वो एकदम से मार्केट में नहीं अप्लाई कर देते कि हाँ ले आते हैं। वो पहले देखते हैं, उसको एनालाइज करते हैं कि अगर हम ये पॉलिसी लेकर आते हैं मार्केट में तो हमारे बायर को कितना इंसेंटिव होता है, चाहे उसको फ़ायदा हो उससे या फिर नुकसान हो। जैसे इस केस में हम देखेंगे कि उसे नुकसान होगा, जैसे ही मार्केट का प्राइस इंक्रीज़ होगा तो हमारा CONSUMER SURPLUS जो है वो कम हो जाएगा। सिमिलरली अगर कोई ऐसी पॉलिसी आती है जिससे हमारा प्राइस कम हो जाता है तो उसमें हमारा जो CONSUMER SURPLUS है वो इंक्रीज़ हो जाता है और हमें एज अ बायर हमें फ़ायदा होता है। तो हम देखते हैं कि अगर हम कोई भी पॉलिसी लाते हैं तो उससे हमारे बायर को क्या इंसेंटिव होता है, चाहे वो हमारे रिवॉर्ड की फॉर्म में हो कि हमें फ़ायदा हो या फिर वो हमें एज अ पेनल्टी की फॉर्म में हो कि हमें नुकसान हो। सिमिलरली हम ये भी देखते हैं एट द सेम टाइम कि अगर हम पॉलिसी लाते हैं तो ये तो हो गई बायर की बात, हमारे कंज्यूमर की बात। उसके बाद हम अपने सेलर को भी देखते हैं कि सेलर को उस पॉलिसी के आने से कितना फ़ायदा और नुकसान हो रहा है। जैसे हम अपने नेक्स्ट चैप्टर में देखेंगे कि अगर हमारा प्राइस इंक्रीज़ होगा तो उस केस में जो हमारा प्रोड्यूसर का सरप्लस है वो इंक्रीज़ होगा, उन्हें फ़ायदा होगा प्राइस इंक्रीज़ होने से। सिमिलरली अगर हमारा प्राइस कम होता है तो उस केस में हमारा जो प्रोड्यूसर सरप्लस है वो भी कम हो जाएगा। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि जब भी गवर्नमेंट कोई पॉलिसी लाती है, जैसे हम यहाँ पर बात करें अपने, अ, एग्जाम्पल की, तो हमें एग्जाम्पल में गिवन है कि हमारी जो गवर्नमेंट है उन्होंने ऑब्जर्व करा कि जो हमारी ग्राउंड वाटर है वो काफ़ी ज़्यादा गंदी होती जा रही है। अब उसका कॉज क्या था कि उन्होंने देखा कि जो हमारी जीन्स की मैन्युफैक्चरिंग है उसमें कोई ऐसे केमिकल यूज़ हो रहे हैं जिसकी वजह से हमारी जो ग्राउंड वाटर है वो गंदी हो रही है, तो हमें कोई ऐसी पॉलिसी लानी है जिसकी वजह से वो साफ़ हो। तो उन्होंने देखा कि जीन्स की प्रोडक्शन में हमें वो सर्टेन केमिकल स्टॉप करने पड़ेंगे, उनको हमें यूज़ नहीं करना, हमें ऐसी ट्रीटमेंट चाहिए जिससे हमारी फैब्रिक में वो सर्टेन केमिकल यूज़ ना हो। तो गवर्नमेंट ने उस पॉलिसी को लेकर आई गवर्नमेंट, एंड उसकी वजह से जो हमारे ट्रीटमेंट थे केमिकल प्रोहिबिटेड के, उसने हमारी मार्केट का जो प्राइस था वो जीन्स का इंक्रीज़ कर दिया। यहाँ पर हमारी जो जीन्स का प्राइस है वो फिफ्टी डॉलर से सेवेंटी फाइव डॉलर हो गया, तो जिसकी वजह से हमारा जो Consumer Surplus है वो कम हो जाएगा। हम देख सकते हैं कि यहाँ पर बोला हुआ है कि अगर सारी चीज़ सेम है और अगर हमारे प्राइस में चेंजेस आते हैं तो हमारे Consumer Surplus में क्या इम्पैक्ट होगा। तो मान लो कि ये हमारा कर्व है, इस पे हमारा ये Demand Curve था, यहाँ पे हमने प्राइस ले लिया जो कि था हमारा फिफ्टी डॉलर। इस पे हमारा जो Consumer Surplus है above the price and below the demand curve, वो हमारा ये एरिया हो गया। अगर हमारा प्राइस अब इंक्रीज़ होता है, ये तो हमारी पूरी पहले वाली सिचुएशन हो गई जो हमने अपनी लास्ट स्लाइड में पढ़ी थी। अगर हमारा प्राइस इंक्रीज़ होता है, फिफ्टी से ज़्यादा होता है, तो हमने उस प्राइस को ऊपर ले लिया फिफ्टी से, अगर वो ज़्यादा है तो, तो यहाँ पर हमारा सेवेंटी फाइव प्राइस आ गया। अब इसमें अगर हम अपने Consumer Surplus की बात करें तो हमारा एरिया अबव द प्राइस वो ये हो गया, area below the demand curve हमारा ये हो गया। तो हमारा जो कॉमन ट्रायंगल एरिया आ रहा है वो इस बार हमारा ये एरिया है। हम देख सकते हैं कि जो हमारा Consumer Surplus है वो कम हो गया। पहले हमारा ये पूरा, ये पूरा ट्रायंगल हमारा Consumer Surplus था, अब हमारा सिर्फ ये येलो ट्रायंगल ही Consumer Surplus है। तो हम देख सकते हैं कि यहाँ पर प्राइस इंक्रीज़ होने से हमारे जो Consumer Surplus है वो कम हो जाएंगे। यहाँ पर भी हम देख सकते हैं कि प्राइस इंक्रीज, सॉरी, प्राइस इंक्रीज़ होने से हमारा जो Consumer Surplus है वो कम हो जाता है। तो जैसे यहाँ पर हमारी ये पॉलिसी आई, उस पॉलिसी के आने से मार्केट का प्राइस इवेंचुअली इंक्रीज़ हो गया, उस इंक्रीज़ होने की वजह से हमारा Consumer Surplus कम हो गया। लेकिन एट द सेम टाइम हो सकता है कि अगर प्राइस इंक्रीज़ हुआ है तो हमारा प्रोड्यूसर सरप्लस इंक्रीज़ हो जाए, जो कि हम अपने नेक्स्ट चैप्टर में देखेंगे। तो हम देख सकते हैं, अब हम देख सकते हैं कि Incentives को हम क्यों पढ़ते हैं, क्योंकि अगर हमारा कोई भी पॉलिसी आती है तो उसमें हम देखते हैं कि हमारा कितना फ़ायदा और नुकसान हो रहा है। यहाँ पर कुछ भी हमारी वैल्यूज़ होंगी, लाइक जो अगर हम इस ट्रायंगल का एरिया कैलकुलेट करेंगे, फिर उसके बाद अगर हम अपने प्रोड्यूसर सरप्लस का एरिया कैलकुलेट करेंगे तो हम देख सकते हैं कि अगर यहाँ पर तो हमें नुकसान हुआ है, यहाँ पे हम बोल सकते हैं कि यहाँ पर हमें लॉस हुआ है, लेकिन हो सकता है कि यहाँ पे हमें बेनिफिट ही होगा, बट हो सकता है कि ये जो हमें बायर को एज अ लॉस हुआ है वो ज़्यादा हो हमारे बेनिफिट से जो हमें सेलर को होगा, तो उस केस में ये पॉलिसी तो नहीं आनी चाहिए। लेकिन अगर हम बात करें कि हमारे इस पॉलिसी के आने से लॉस तो हुआ है, लेकिन एट द सेम टाइम अगर हमारे बेनिफिट ज़्यादा होते हैं सेलर को, तो हम अप्रूव कर देते हैं इस पॉलिसी को, क्योंकि हम देख सकते हैं कि इस पॉलिसी के आने से लोगों को फ़ायदा ज़्यादा हुआ है, हमारे सेलर को फ़ायदा ज़्यादा हुआ है। ऑल दो हमारे बायर को नुकसान हुआ है, स्टिल हमारे जो फ़ायदे हैं वो ज़्यादा हैं हमारे नुकसान से। तो इन शॉर्ट हम देख सकते हैं कि हम अपने INCENTIVES को क्यों पढ़ते हैं, क्योंकि गवर्नमेंट कोई भी पॉलिसी लाती है उसकी वजह से हमारे मार्केट के प्राइस में चेंजेस आते हैं, तो हमारे जो कंज्यूमर को फ़ायदे नुकसान होते हैं हम देख सकते हैं कि वो कितने चेंज होते हैं। सिमिलरली हम इसको भी अपने नेक्स्ट चैप्टर में देखेंगे और दोनों को कंपेयर कर कर ही हम अपने बेनिफिट और लॉस को कंपेयर कर कर ही कोई पॉलिसी लेकर आते हैं। ऐसा नहीं है कि कोई पॉलिसी डिज़ाइन करी तो उसे एकदम से गवर्नमेंट लेकर आती है, पहले वो ऑब्ज़र्व करती है कि अगर वो पॉलिसी लेकर आएंगे तो उससे क्या चेंजेस होंगे, हमारे बायर को कितना फ़ायदा हो रहा है या फिर नुकसान हो रहा है, और हमारे सेलर को कितना फ़ायदा हो रहा है या नुकसान हो रहा है, किसको ज़्यादा बेनिफिट हो रहा है, ऐसा तो नहीं है कि ज़्यादा नुकसान हो रहा है हमारी पॉलिसी के आने से। तो इन सब चीज़ों को देखकर ही हमारी जो गवर्नमेंट है वो इन पॉलिसीज़ को लेकर आती है। नाउ अब जो ये हमारा सेम डायग्राम है वो हमारे बुक का यहाँ पर गिवन है। हम देख सकते हैं कि जो हमारा Consumer Surplus है उसका एरिया छोटा हो गया और जो भी ये हमारा पूरा एरिया बचा ये सारा हमारा Consumer Surplus हमने खो दिया अगर हमारा मार्केट का प्राइस इंक्रीज़ हुआ है तो। फिर अगर हम बात करें हमारी एविडेंस बेस्ड इकोनॉमिक की, जो हमने अपने चैप्टर की स्टार्टिंग में क्वेश्चन करा था कि अगर हम हंड्रेड डॉलर पर मंथ एक स्मोकर को ऑफ़र करते हैं फाइनेंशियल इंसेंटिव सिगरेट छोड़ने के लिए, तो क्या वो स्मोकिंग करना छोड़ देगा। अब अगर हम चूज़ कर रहे हैं कि हम स्मोकिंग को छोड़ें या फिर नहीं छोड़ें, तो उसमें हम अपने कॉस्ट की तो यहाँ पर बात नहीं हो रही, तो अगर हमें बेनिफिट की बात हो रही है तो हम अपने मार्जिनल बेनिफिट की अगर बात करें, एक्स्ट्रा बेनिफिट की अगर बात करें, तो अगर हम स्मोकिंग करते हैं तो हमें कितना फ़ायदा हो रहा है, लेकिन नहीं करते हैं तो हमें कितना फ़ायदा हो रहा है, उन दोनों को कंपेयर कर कर हम अपनी चॉइस करेंगे कि हमें स्मोकिंग छोड़नी है कि नहीं छोड़नी है। तो यहाँ पर हमें गिवन है कि अगर हम लाइक अगर मैं स्मोकिंग करती हूँ और कोई मुझे हंड्रेड डॉलर पर मंथ दे रहा है तो उसमें मुझे फ़ायदा कितना हो रहा है अगर मैं स्मोकिंग छोड़ रही हूँ तो, कि पहला तो मुझे हंड्रेड डॉलर मिल रहा है अगर मैं स्मोकिंग नहीं करती तो, दूसरा कि अगर मैं स्मोकिंग छोड़ रही हूँ तो एट द सेम टाइम जो मैं स्मोकिंग में पैसे लगाती थी ख़रीदने में, सिगरेट ख़रीदने में, तो वो पैसे भी तो मेरे बच रहे हैं। तो उस केस में अगर मैं स्मोकिंग नहीं कर रही तो मेरी सेविंग भी कुछ हो रही है। लेट सपोज़ कि जो मेरी सेविंग है वो हो रही है मेरी हंड्रेड डॉलर पर मंथ। तो अब जो मेरा स्मोकिंग नहीं करने का फ़ायदा है वो हमारे कितने हो गए कि अगर मैं स्मोकिंग नहीं कर रही तो मुझे पैसे भी मिल रहे हैं, उल्टा मेरा सेव भी हो रहा है। तो मुझे दो सौ रुपये एज अ मार्जिनल बेनिफिट मिल रहे हैं, दो सौ रुपये मेरे एडिशनली पर मंथ इनकम में ऐड हो रहे हैं अगर मैं स्मोकिंग छोड़ती हूँ तो। अब यहाँ पर स्मोकिंग ना करने के हमने फ़ायदे देख लिए कि हमें दो सौ डॉलर पर मंथ एक्स्ट्रा मिल रहे हैं, पर मंथ एडिशनली मिल रहे हैं। हमारा जो मार्जिनल बेनिफिट है स्मोकिंग ना करने का वो हमारा दो सौ है। देन अगर हम बात करें स्मोकिंग करने की तो उसमें भी हमें कुछ ना कुछ तो बेनिफिट रिसीव हो रहा होगा, तभी तो लोग करते हैं, उन्हें कुछ मज़ा आता होगा। तो अगर वो बेनिफिट हमारा ज़्यादा है इस बेनिफिट से तो उस केस में हम स्मोकिंग नहीं छोड़ेंगे। लेकिन अगर स्मोकिंग करने का बेनिफिट कम है हमारे टू हंड्रेड डॉलर से तो उस केस में हम स्मोकिंग करना छोड़ देंगे। यहाँ पर सेम हमारी वही बात गिवन है कि अगर हमें two hundred additional monthly income ज़्यादा बेनिफिट प्रोवाइड कर रही है हमारी करंट बेनिफिट से जो हम स्मोकिंग करके रिसीव कर रहे हैं, तो उस केस में तो हम स्मोकिंग को छोड़ देंगे। बट अगर इसका उल्टा होगा कि अगर हमें स्मोकिंग में अभी भी ज़्यादा बेनिफिट रिसीव हो रहा है टू हंड्रेड डॉलर से, तो उस केस में हम नहीं छोड़ेंगे। अब ये तो हो गई हमारी थ्योरेटिकली बात कि जिसका मार्जिनल बेनिफिट ज़्यादा है वो चीज़ हम करेंगे। लेकिन अगर हम इसे प्रैक्टिकली समझें कि अगर हम सच में किसी को हंड्रेड डॉलर का फाइनेंशियल इंसेंटिव प्रोवाइड करते हैं तो क्या वो सच में स्मोकिंग करना छोड़ देगा? हमने इसको ऑब्जर्व करना है तो इसके लिए हमें एक एक्सपेरिमेंट कंडक्ट करना पड़ेगा, जैसे हमने अपने चैप्टर टू में भी देखा था एक्सपेरिमेंटल इकोनॉमिक में, जिसमें हम अपने कुछ लोगों को इकट्ठा कर कर उन पर एक्सपेरिमेंट करते थे और उन्हें ऑब्जर्व करते थे। तो अगर हमें यहाँ पर सेम एक्सपेरिमेंट करना हो तो हम उसे आगे देखते हैं। यहाँ पर हमें अगर एक्सपेरिमेंटल इकोनॉमिक को मैं एक बार फिर से समझाऊं तो उसमें हमें जिन चीज़ पर टेस्ट करना होता है, लाइक जैसे अगर हमें यहाँ पर स्मोकर को ऑब्जर्व करना है तो हम स्मोकर को इकट्ठा करेंगे, काफ़ी सारे लोगों को इकट्ठा करेंगे जो स्मोकिंग करते हैं, उसमें से हम अपने जिन पर टेस्ट करना है उन्हें टेस्ट ग्रुप में डाल देंगे, आधों को हम डाल देंगे अपने कंट्रोल ग्रुप में। तो हमने जितने भी लोग इकट्ठे करे हैं जो स्मोकिंग करते हैं उसमें से हम अपने फिफ्टी परसेंट को डाल देंगे अपने टेस्ट ग्रुप में और फिफ्टी परसेंट को डाल देते हैं अपने कंट्रोल ग्रुप में। टेस्ट ग्रुप वाले लोगों को हम उसमें इसलिए डालते हैं क्योंकि उसमें हम उन्हें एक्चुअल में टेस्ट करते हैं जो हमें अपनी थ्योरी प्रूव करनी होती है। तो अगर हमें देखना है कि हमारे अगर हम उन्हें फाइनेंशियल इंसेंटिव प्रोवाइड करते हैं तो क्या वो स्मोकिंग छोड़ देंगे, तो जो टेस्ट ग्रुप के बंदे हैं उनको हम फाइनेंशियल इंसेंटिव एक्चुअल में प्रोवाइड करेंगे और देखेंगे कि क्या वो स्मोकिंग करना छोड़ते हैं कि नहीं छोड़ते हैं।
ओके, तो अब एक्सपेरिमेंट को स्टार्ट करने से पहले हम बात करेंगे हमारे नॉन फाइनेंशियल INCENTIVES की। फाइनेंशियल INCENTIVES तो ये है कि हम उन्हें मनी के टर्म में INCENTIVES दे रहे हैं, हम उन्हें हंड्रेड डॉलर दे रहे हैं अगर वो स्मोकिंग छोड़ दें तो। नॉन फाइनेंशियल INCENTIVES में बाकी सारी अप्रोचेस, बाकी सारी चीज़ें आ जाती हैं जो हम उन्हें पैसे प्रोवाइड नहीं कर रहे बट बाकी सारी चीज़ें दे रहे हैं और बाकी सारी इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं जिसकी वजह से उन्हें स्मोकिंग छोड़नी चाहिए। तो अब अगर हम बात करें फाइनेंशियल और नॉन फाइनेंशियल INCENTIVES की, तो हम दोनों को देखेंगे अपने एक्सपेरिमेंट में कि कौन सा ज़्यादा तरीका इफ़ेक्टिव है स्मोकिंग को छोड़ने का। अब उसके बाद अगर हम बात करें एक्सपेरिमेंट की, तो उसमें हम अपने लोगों को इकट्ठा करेंगे जो स्मोकिंग करते हैं और जिनको हमें स्मोकिंग छुड़वानी है। तो उसमें हम जितने भी लोगों को इकट्ठा करेंगे, हमने बात करी थी कि हम उन्हें दोनों ग्रुप्स में डिवाइड कर देंगे, हमारे टेस्ट ग्रुप में और हमारे कंट्रोल ग्रुप में। लेकिन जो हम इन्हें दोनों को डिवाइड कर रहे हैं ग्रुप में, ये हमारा जो पूरा एक्सपेरिमेंट है ये रैंडमाइज्ड वे में होगा। मतलब कि हम जो दोनों ग्रुप्स में डाल रहे हैं लोगों को, वो बिल्कुल रैंडमली असाइन होंगे, किसी को सोच समझ कर एक दूसरे के ग्रुप में नहीं डाल रहे। हमारे जो लोग हमने इकट्ठा करे हैं जो स्मोकिंग करते हैं, उनको हम रैंडमली डिवाइड करेंगे अपने टेस्ट ग्रुप में और अपने कंट्रोल ग्रुप में। उसके बाद हम अपने एक्सपेरिमेंट के बीच में, जो हमारा एक्सपेरिमेंटल पीरियड है उसके बीच में हम अपने बायोकेमिकल टेस्ट भी करेंगे जो कंफर्म करता है कि हमारे पार्टिसिपेंट ने स्मोकिंग नहीं करी है ड्यूरिंग द एक्सपेरिमेंटल पीरियड। जो भी हमारा एक्सपेरिमेंट पीरियड है उसके बीच में हमने स्मोकिंग नहीं करी है, वो कंफर्म करेगा हमारा बायोकेमिकल टेस्ट। अब अगर तुम्हारा बायोकेमिकल टेस्ट बीच में बोलता है एक्सपेरिमेंट पीरियड के कि तुमने स्मोकिंग करी है, तो उस केस में तो तुम्हें कोई भी फाइनेंशियल इंसेंटिव नहीं मिलेगा, कोई भी पैसे नहीं मिलेंगे। लेकिन अगर तुमने एक्सपेरिमेंट पीरियड के बीच में कोई भी स्मोकिंग नहीं करी है तो उस केस में यस, तुम्हें फाइनेंशियल इंसेंटिव रिसीव होगा। नाउ अब अगर हम अपने एक्सपेरिमेंट को स्टार्ट करें तो जो हमारा एक्सपेरिमेंट है वो हमारा टेन वीक प्रोग्राम है स्मोकिंग को छोड़ने का। तो उसमें हमने अपने सब्जेक्ट्स को कलेक्ट करा, इनरोल करा एंड देन उसके बाद हमने उन्हें रैंडमली असाइन कर दिया हमारे कंट्रोल और हमारे टेस्ट ग्रुप में। जो हमारे कंट्रोल ग्रुप के लोग थे उन्हें सिर्फ स्टैंडर्ड प्रोग्राम ही रिसीव हो रहा था, लेकिन जो हमारे टेस्ट ग्रुप के लोग थे जो स्मोकर थे उन्हें स्टैंडर्ड प्रोग्राम के साथ साथ हमारा इंसेंटिव भी रिसीव हो रहा था, हमारा फाइनेंशियल इंसेंटिव भी रिसीव हो रहा था। देन उसके बाद जो हमारा प्रोग्राम है वो हमारा हर दो वीक में मीटिंग रखता था। फिर उसके बाद उस मीटिंग में वो करते क्या थे, तो जो हमारे कंट्रोल ग्रुप के लोग थे उन्हें तो वो बस निकोटीन पैचेस देते थे और इन्फॉर्मेशन देते थे एंड देन उसके बाद उन्हें छोड़ देते थे। लेकिन जो हमारे टेस्ट ग्रुप के लोग थे उन्हें वो निकोटीन पैचेस भी देते थे और उनका बायोकेमिकल टेस्ट भी करते थे। अगर उन्होंने उसके बीच में स्मोकिंग करी होती थी तो उन्हें तो वो बिल्कुल भी कोई इंसेंटिव नहीं देते थे, लेकिन अगर उन्होंने अपने एक्सपेरिमेंटल पीरियड के बीच में स्मोकिंग नहीं की होती थी तो उन्हें वो इंसेंटिव भी प्रोवाइड करते थे ट्वेंटी डॉलर का। तो वो बेसिकली हर मीटिंग में अगर तुमने स्मोकिंग नहीं करी है अपने एक्सपेरिमेंटल पीरियड के दौरान, अपने टेन वीक प्रोग्राम के दौरान, तो तुम्हें हर दो वीक में ट्वेंटी डॉलर तो मिलने ही है। देन उसके बाद अगर प्रोग्राम ख़त्म होने के बाद भी तुमने थर्टी डेज़ तक स्मोकिंग नहीं करी है तो तुम्हें फाइनेंशियल इंसेंटिव हंड्रेड डॉलर का रिसीव होगा। अब हम अगर इनकी ऑब्जर्वेशन को देखें, ये तो हमारा पूरा टेस्ट हो गया कि हमने टेस्ट किस तरीके से करा, हमारा एक्सपेरिमेंट हमने किस तरीके से करा। अगर हम इसके रिज़ल्ट की बात करें कि हमारे फाइनेंशियल इंसेंटिव देने से कितने लोगों ने स्मोकिंग छोड़ी, तो उसका हमारा डेटा आगे गिवन है। तो हम यहाँ पर देख सकते हैं कि जो हमारा इंसेंटिव ग्रुप था, जिनको हम फाइनेंशियल इंसेंटिव दे रहे थे, जो हमारा टेस्ट ग्रुप था, उनमें से कितने लोगों ने, कितने परसेंटेज ऑफ लोगों ने एक्चुअल में स्मोकिंग करना छोड़ दिया, तो वो था हमारा 16.3। फिर अगर हम बात करें नॉन इंसेंटिव ग्रुप की, जिनको हम कोई भी फाइनेंशियल बेनिफिट नहीं दे रहे थे, वो बस हमारा स्टैंडर्ड प्रोग्राम रिसीव कर रहे थे, मतलब कि वो हमारे निकोटीन पैचेस और इन्फॉर्मेशन वगैरह ही सिर्फ रिसीव कर रहे थे, उनमें से कितने लोगों ने स्मोकिंग करना छोड़ दिया, तो वो था हमारा 4.6। हम देख सकते हैं यहाँ पर कि जिन लोगों को हम फाइनेंशियल इंसेंटिव दे रहे थे उन्होंने, वो ज़्यादा लोग हैं हमारे जिन्होंने स्मोकिंग करना छोड़ दिया as compare to non financial group. तो हम बोल सकते हैं कि जो हमारा फाइनेंशियल इंसेंटिव है वो ज़्यादा इंड्यूस करता है लोगों को स्मोकिंग छोड़ने से। अब ये तो हो गई हमारी एक्सपेरिमेंट की बात कि हमारा एक्सपेरिमेंट हुआ, उसके बाद हमारा जो प्रोग्राम ख़त्म हुआ, 50 डेज़ बाद हमने ऑब्ज़र्व करा ये डेटा। बट क्या ये सब चीज़ें ख़त्म होने के बाद उन्होंने एक्चुअल में स्मोकिंग करना छोड़ दिया, मतलब कि उन्होंने लाइफ टाइम सच में स्मोकिंग करना छोड़ दिया? तो अगर हम उसे ऑब्ज़र्व करें तो हमारी रिसर्च रिपोर्ट कहती है कि जो हमारी 16.3% थे जिन्होंने स्मोकिंग करना छोड़ दिया था आफ्टर द प्रोग्राम, उनमें से वो जो हमारी परसेंटेज है वो कम होकर हो गई हमारी 6.5। अब हम देख सकते हैं कि प्रोग्राम के बाद तो हमारे 16.3 लोगों ने एक्चुअल में स्मोकिंग करना छोड़ दिया, लेकिन जैसे ही हमारे प्रोग्राम ख़त्म हुए over the period of time, बहुत टाइम बाद उन्होंने फिर से स्मोकिंग करना स्टार्ट कर दिया। तो हमारे सिर्फ एक्चुअल में अगर हम बात करें कि हमारे इंसेंटिव ग्रुप ने जिन्होंने स्मोकिंग करना छोड़ दिया एक्चुअल में, तो वो है हमारे 6.5%, जो कि हमारे सिर्फ थोड़ी सी ही ज़्यादा है हमारे, आ, हमारे नॉन इंसेंटिव ग्रुप से, हमारे 4.6% से ज़्यादा डिफरेंस नहीं है इन दोनों में।
अब हम इससे क्या ऑब्जर्व कर रहे हैं, अगर हम इसके कंक्लूजन की बात करें तो हम देख सकते हैं कि जो फाइनेंशियल इंसेंटिव है वो हमारा थोड़ा तो पावरफुल है। देखो उसमें स्टार्टिंग में तो काफ़ी सारे लोगों ने छोड़ दिया, उसके बाद जिन लोगों ने एक्चुअल में छोड़ दिया कि उन्होंने बाद में भी प्रोग्राम ख़त्म होने के बाद भी स्मोकिंग नहीं करी, तो वो भी हमारे 6.5 है, जो कि हमारे इस डेटा से तो ज़्यादा ही है। तो हम बोल सकते हैं कि फाइनेंशियल इंसेंटिव थोड़ा तो पावरफुल है कि लोग एक्चुअल में अगर हम उन्हें फाइनेंशियल इंसेंटिव प्रोवाइड करते हैं तो वो उससे, अ, वो चीज़ हमारी वर्क करती है। लोग एक्चुअल में अपनी ओल्ड हैबिट को छोड़ देते हैं और काफ़ी कम लोग ही होते हैं जो हमारी ओल्ड हैबिट को वापस से अडॉप्ट करते हैं। तो ओवरऑल हमारा कंक्लूजन क्या है इसमें कि अगर हम फाइनेंशियल इंसेंटिव प्रोवाइड करते हैं तो लोग एक्चुअल में स्मोकिंग को छोड़ देते हैं। हम देख सकते हैं कितने सारे लोगों ने स्मोकिंग छोड़ी और हम देख सकते हैं कि उनका जो बेनिफिट है, हम बोल सकते हैं जो हमने स्टार्टिंग में ऑब्जर्व करा था कि बेनिफिट, मार्जिनल बेनिफिट ज़्यादा होता है तो वो हम, अ, उसी को करते हैं। तो हम देख सकते हैं कि इसका जो मार्जिनल बेनिफिट है कि हमें पैसे मिल रहे हैं, वो हमारा बेनिफिट स्मोकिंग करने से तो ज़्यादा ही होता है, तभी तो छोड़ी होगी। फिर उसके बाद हम बात करें कि जैसे ही हमारा फाइनेंशियल इंसेंटिव ख़त्म होता है, प्रोग्राम ख़त्म हुआ, उन्हें पैसे मिल गए, उन्होंने वापस से अपनी ओल्ड हैबिट को, अ, अडॉप्ट कर लिया। तो यहाँ पर हमारा हाफ चैप्टर कंप्लीट होता है। इसके आगे के जो टॉपिक्स हैं वो एक कंप्लीट डिफरेंट टॉपिक है हमारी डिमांड की इलास्टिसिटी के, उनका इन टॉपिक से कोई भी लेना देना नहीं है। तो अब अगर हम बात करें अपने बाकी टॉपिक्स की तो वो हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। आई होप कि आज की वीडियो में आपको सब कुछ अच्छे से समझ आया होगा। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप नीचे कमेंट सेशन में अपना डाउट कमेंट कर सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं हम अब अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।